लब और पेर की सिलाई लगाने का तरीका तो देखें दोनों पट्टियों को हमें पहले जोडनी है और अब हम इस पे शिलाई लगाएंगे पहले पेर की पेर की सिलाई लगाने से लब सही आएगी फिर आप भी ऐसे लगाएंगे दोनों उंगलियों से दबा के रखना है कपड़े को ताके कपड़ा फिस लेना अगर जरा सभी हमने धीला छोड़ा तो टेड़ी हो जाएगी सिलाई इसलिए बिलकुल सीद में उंगलियों रखनी है और आराम से लब की सिलाई लगाते जाना है उंगलियों नहीं हटानी है ऐसे तो यह हमारे लब की सिलाई लग गई अब देखें कैसी साफ सिलाई है बिलकुल ऐसे यह आपको लगानी है कि अगलब बिलकुल बेड़ी है हुआ सुआ साफ स्मून कि और लगानी है लगानी है आरे लगानी है और लगानी है झाल झाल